आगे बढ़ेंगे जहाँ रेमल तूफान का Jharkhand में जोरदार असर देखने को मिल रहा है। हवाई परिचालन आज भी प्रभावित रहेगी और आपको बता दें कोलकाता जाने वाली फ्लाइट आज भी रद्द कर दी गई है। कल भी कोलकाता जाने वाली फ्लाइट रद्द थी। अगले छह दिनों तक बारिश की चेतावनी जारी की गई है। तो ये जानकारी आपके सामने, जहाँ कोलकाता जाने वाली फ्लाइट आज भी रद्द कर दी गई है। रेमल तूफान का Jharkhand में जोरदार असर देखने को मिल रहा है। हवाई परिचालन आज भी प्रभावित रहेगा इससे और कोलकाता जाने वाली फ्लाइट आज भी रद्द है। कल भी कोलकाता जाने वाली फ्लाइट रद्द की गई थी और अगले छह दिनों तक बारिश की चेतावनी जारी की गई है। तो रेमल तूफान का असर देखने को मिल रहा है। हवाई परिचालन आज भी प्रभावित रहेगा। कोलकाता जाने वाली फ्लाइट भी रद्द कर दी गई है। आपको बता दें कि कल भी कोलकाता जाने वाली फ्लाइट रद्द की गई थी और अब छह दिनों के लिए बारिश की चेतावनी जारी की गई है। तो रेमल तूफान का असर देखने को मिल रहा है पूरे Jharkhand में, इसका जोरदार असर देखने को मिल रहा है। हवाई परिचालन पर इसका खासा प्रभाव पड़ रहा है और कोलकाता जाने वाली फ्लाइट आज भी रद्द कर दी गई है, कल भी रद्द कर दी गई थी और इसी के साथ छह दिनों के लिए बारिश की चेतावनी भी जारी की गई है। और इसी पर और ज्यादा जानकारी लिए संदीप हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। देखिए संदीप, रेमल तूफान का जोरदार असर पूरे Jharkhand में देखने को मिल रहा है और हवाई परिचालन खासा प्रभावित हो रहा है इससे।
आज ही रेमल का असर Jharkhand में भी देखने को मिल रहा है। यही वजह है कि कल से ही जो रांची से कोलकाता तक की जो फ्लाइट थी उसे रद्द कर दिया गया है। आज यदि आज की बात की जाए तो आज रांची से जितनी भी कोलकाता की फ्लाइट थे पूरी तरह से उसे रद्द किया गया है, क्योंकि इसका असर Jharkhand में भी देखने को मिलेगा। हालांकि आप देख सकते हैं अभी मौसम में उतने बदलाव नहीं देखने को मिल रहे हैं, पर जरूर कहीं ना कहीं जो तापमान है उसमें थोड़ी बड़ी जो घटोतरी है वह हुई है। हालांकि अभी मौसम साफ है, पर जिस तरह से कल की यदि बात करें तो दूसरी पाली में थोड़ा मौसम में परिवर्तन हुआ था। हालांकि मौसम वैज्ञानिकों की माने तो छः दिन तक रेमल का असर पूरे Jharkhand में देखने को मिलेगा और जो बारिश है, बारिश के साथ साथ वज्रपात की भी संभावना जताई गई है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों की माने तो 40 से 50 घंटे की रफ्तार से जो हवा है वो भी चलेगी। और यही वजह है कि इसका असर के कारण जो कलकत्ता के लिए रांची से जो फ्लाइट खुलती है वो आज पूरी तरह से रद्द कर दिए गए हैं। लगभग तीन ऐसे फ्लाइट हैं जो रांची से कलकत्ता के लिए रवाना होते हैं, उन फ्लाइटों को रद्द कर दिया गया है। और मौसम वैज्ञानिकों ने साफ अंदेशा लगाया है कि आने वाले छः दिनों तक इसका असर पूरे Jharkhand में देखने को मिलेगा और कहीं ना कहीं जो तापमान है उसमें भी तीन से पाँच डिग्री तक की गिरावट होगी और लगभग कई ऐसे जिले हैं जो प्रभावित होंगे इस रेमल के तूफान के असर से और बारिश के साथ साथ वज्रपात होने की भी आशंका जताई गई है। हालांकि देखना होगा कि आज से जो मौसम वैज्ञानिकों ने अंदेशा जताया है उसका असर कब से शुरू होता है। हालांकि अभी यदि राजधानी रांची की बात करें तो मौसम साफ है, पर कहीं ना कहीं हवा में नमी जरूर है और कल दूसरी पाली से ही यह देखा जा रहा है, कई इलाकों में थोड़ी बहुत जरूर कल से ही बारिश हुई थी, पर अभी सुबह का जो मौसम है कहीं ना कहीं खुला हुआ है, पर हवा में नमी है क्योंकि तापमान में भी थोड़ी गिरावट हुई है। और मौसम वैज्ञानिकों ने कहा है कि लगभग तीन से पाँच डिग्री का जो टेम्परेचर है उसमें गिरावट देखने को मिलेगी। तो इन छह दिनों तक कह सकते हैं रेमल के असर का, तूफान का असर कितना होगा या आने वाला वक्त बतलाएगा, पर जिस तरह से वैज्ञानिकों का मानना है इसका असर पूरे Jharkhand में देखने को मिलेगा और इसी को देखते हुए कहीं ना कहीं सभी लोग सचेत हैं और जो फ्लाइटें हैं उनको भी रद्द किया गया है।
बिल्कुल।
जी
बिल्कुल संदीप, जिस तरीके से देखा गया कि कल भी कोलकाता जाने वाली फ्लाइट रद्द कर दी गई थी, आज भी रद्द कर दी गई है। कहीं ना कहीं यात्रियों की जो परेशानी है वो बढ़ चली है। ऐसे में प्रशासन की तरफ से इस तूफान को लेकर क्या कुछ खास अलर्ट जारी किए गए हैं?
जी, यदि इस तूफान को देखा जाए तो कहीं ना कहीं यही वजह है कि इन इससे बचने के लिए ये जो अलर्ट है या फिर जो ऑरेंज अलर्ट मौसम वैज्ञानिक की तरफ से भी जारी किया गया है, वहीं एहतियात के तौर पे उन फ्लाइटों को भी रद्द कर दिया गया है, क्योंकि यदि जो रेमल का असर यदि शुरू हो जाएगा तो ऐसे में कई फ्लाइटें यदि उड़ान भरती है तो कहीं पे भी वह फंस सकती है। यही वजह है कि लोगों को अधिक परेशानी ना हो, इससे बचने के लिए इन फ्लाइटों को रद्द किया गया है। हालांकि इससे थोड़ी बहुत दिक्कतें यात्रियों को जरूर होगी, पर कहीं ना कहीं यदि जान जोखिम में डाल के यदि फ्लाइट चलाए जाते हैं तो ऐसे में यात्रियों को और परेशानी का सामना करना पड़ता है। और यही वजह है कि एहतियात के तौर पे इन सभी फ्लाइटों को रद्द किया गया है ताकि किसी तरह की जान माल की नुकसान ना हो, क्योंकि इसका असर जो वैज्ञानिक बतला रहे हैं आने वाले छः दिनों तक रहेगा। और यही वजह है कि उन अंदेशाओं के बाद ये एहतियातन जो कदम है वो उठाए गए हैं, चाहे हवाई सेवा हो या फिर जो अन्य चीज़ें हैं उन लोगों को भी अलर्ट किया गया है इसके माध्यम से कि जब रेमल पश्चिम बंगाल के जो तटीय इलाके हैं वहाँ पे यदि टकराती है तो उसके बाद जो असर होगा, क्योंकि यदि पश्चिम बंगाल की बात करें तो वहाँ पे जो कई इलाके ऐसे हैं जहाँ पे कल से ही बारिश शुरू हो गई है और देखना होगा आने वाले छः दिनों में Jharkhand में इसका कितना असर पड़ता है। जी
बिल्कुल संदीप, तो जिस तरीके से आपने बताया पूरे Jharkhand में रेमल का असर देखने को मिल रहा है और ऐसे में छह दिनों की बारिश की चेतावनी भी जारी की गई है मौसम विभाग द्वारा। किसानों की अगर बात की जाए संदीप, अगर फसलों की बात की जाए तो उस पर इसका कितना असर देखने को मिल सकता है?
जी, यदि किसानों की बात की जाए तो अत्यधिक बारिश कहीं ना कहीं किसानों के फसल को नुकसान कर नुकसान पहुंचाती है या फिर जो कम बारिश होती है उससे भी किसानों को ही नुकसान होती है। पर देखना होगा इस बार का जो अलर्ट जारी किया गया है, ऐसे में जो किसान अपने खेतों पे फसल लगाते हैं तो कहीं ना कहीं उनके फसल भी यदि लगातार छः दिनों तक बारिश होती है या फिर जो लिमिट से अधिक बारिश होगी तो कहीं ना कहीं फसल को भी नुकसान होगा। ऐसे में देखना होगा एहतियातन किसान इससे बचने के लिए क्या उपाय करते हैं कि उनकी जो खेत है वहाँ पे पानी का जमाव ना हो और जो भी सब्जियाँ या जो फसल इस बीच में लगाए गए हैं उसको अधिक से अधिक नुकसान ना हो। तो जैसे मौसम वैज्ञानिकों ने अलर्ट जारी किया है उसके बाद किसानों ने भी अपनी सहूलियत के अनुसार उन चीज़ों या पानी या फिर कह सकते हैं वर्षा से जो उपाय हैं बचने के, उसके भी लगातार प्रयास किए जा रहे हैं ताकि उनके फसल को कम से कम नुकसान हो। क्योंकि कहीं ना कहीं यदि अत्यधिक बारिश होती है या फिर जो कम बारिश होती है तो उसकी मार किसानों को भी झेलना पड़ता है और कहीं ना कहीं उनके फसल भी बर्बाद होते हैं। ऐसे में देखना होगा कि बारिश इन छः दिनों में कितनी होती है और उसके आधार पर या कहा जा सकता है कि किसान उससे कैसे उन बारिशों से अपने फसल को बचा सकते हैं। जी।
बिल्कुल संदीप, तो देखना होगा कि रेमल तूफान का Jharkhand में और कितना नकारात्मक असर देखने को मिल रहा है। एक और जहां गर्मी से राहत मिल रही है लोगों को, तो वहीं किसानों के लिए, फसलों के लिए ये काफी नुकसानदायक साबित होने वाला है। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद संदीप। और यहाँ रुकेंगे छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन होंगे हाजिर।